नमस्कार, आप देख रहे हैं dtv bharat और मैं हूं आपके साथ ऋतिक। लोजपा के संस्थापक स्वर्गीय रामविलास पासवान को मरणोपरांत पद्म भूषण से सम्मानित किया गया और इस सम्मान को ग्रहण किया उनके बेटे और लोजपा रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान ने। तमाम लोग वहां पर मौजूद थे, उनके बेटे भी वहां पर मौजूद थे, लेकिन जो उन्हें भगवान मानते हैं, जो कहते हैं कि उनसे ही राजनीति में उन्होंने कदम रखा, उनसे ही तमाम उन्हें इज्जत मिली, प्रतिष्ठा मिली, पहचान मिली, लेकिन जब उनको पद्म भूषण दिया जा रहा था उस वक्त उनके परिवार को भी हौसला देने एक नाम, एक इंसान वहां पर नहीं थे और वो थे केंद्रीय मंत्री पशुपति पारस। बातचीत करेंगे हमारे साथ लोजपा रामविलास के प्रवक्ता, मीडिया प्रभारी कृष्ण कुमार कल्लू। में बहुत बहुत स्वागत कृष्ण कुमार कल्लू जी डीटीवी में।
जी नमस्ते।
पद्म भूषण से स्वर्गीय रामविलास पासवान को सम्मानित किया गया है। दिल्ली में राष्ट्रपति भवन में उन्हें सम्मान दिया गया और जैसा कि लोगों को यही उम्मीद थी कि उनके बेटे ही इसे ग्रहण करेंगे, लेकिन वहां पर एक तस्वीर नहीं दिखाई दी। वो थे केंद्रीय मंत्री पशुपति पारस। भाई है, सगे भाई हैं, एक खून का रिश्ता, लेकिन जब इतना बड़ा सम्मान मिल रहा है तब भी वहां से नदारद दिखे। क्या उस पर भी लगातार आपकी पार्टी ने बयान दिया कि ये सिर्फ बोलते हैं, करते नहीं?
लोक जनशक्ति पार्टी के संस्थापक, भारत के दूसरे अंबेडकर, पद्म भूषण से सम्मानित हमारे नेता, हमारे पिता स्वरूप स्वर्गीय रामविलास पासवान जी को मरणोपरांत उन्हें राष्ट्रपति भवन में राष्ट्रपति महोदय के द्वारा उनके पुत्र उत्तराधिकारी हमारे नेता आदरणीय चिराग पासवान जी को पद्म भूषण दिया गया। केंद्रीय मंत्री पशुपति कुमार पारस चाचा, उन्होंने एक रट लगाया रखा है कि रामविलास पासवान जी हमारे भगवान थे, मैं ही उनका उत्तराधिकारी हूं। तो आप तमाम मीडिया के साथियों के सामने मैं एक पारस चाचा से सवाल करता हूं, अब मैं ही नहीं, बिहार की आवाम, देश की जनता ये पूछती है कि पारस चाचा आपने राष्ट्रपति भवन में जाने का कार्य क्यों नहीं किया? जब उन्हें पद्म भूषण दी जा रही थी तो आपने नहीं जाने का कारण बताइए कि आपने क्यों नहीं गया वहां।
ठीक है
इतने बड़े सम्मान, देश के सबसे बड़े सम्मान में एक ये भी एक बहुत बड़ा सम्मान है पद्म भूषण।
जी।
जो हमारे नेता आदरणीय रामविलास पासवान जी को दिया गया है, उसमें ये क्यों नहीं पहुंचे हैं, ये जवाब तमाम जनता पूछती है।
बिल्कुल। चलिए, आपने कहा कि वहां पर वो मौजूद नहीं थे। देखिए, आजकल ट्विटर पर तमाम राजनेता काफ़ी ज़्यादा एक्टिव रहते हैं। ये मैं अभी अपने फ़ोन जो फ़ोन स्क्रीन पर देख रहा हूँ, पशुपति कुमार PARAS का ये ट्विटर अकाउंट है। 9 नवंबर को जब उन्हें सम्मान दिया गया, उन्होंने ट्वीट किया कि आज मेरे बड़े भैया को मरणोपरांत पद्म भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया और इस गौरव सम्मान के लिए सभी देशवासियों की तरफ से माननीय राष्ट्रपति जी, माननीय प्रधानमंत्री जी एवं माननीय उपराष्ट्रपति जी को हृदय से धन्यवाद। ये ट्वीट पशुपति PARAS ने किया है। ट्वीट करना ही सही था या फिर जरा जाते, क्योंकि अगर देखिए ये तो अब साफ हो गया है, हमने भी लगातार देख लिया है कि अब चाचा भतीजे में उतना प्रेम अब नहीं रहा, या यूं कहें प्रेम ही नहीं रहा है। लेकिन यहां बात भतीजे की नहीं थी, यहां तो बात भाई की थी, वो भी बड़े भाई की।
भाई की भी नहीं, भगवान की, उस भगवान की जिस भगवान का नाम लेकर इनकी राजनीतिक हस्तियां हैं। अगर रामविलास पासवान साहब नहीं होते तो क्या पशुपति कुमार PARAS कभी भी उनके नाम के आगे माननीय लगता? पशुपति कुमार PARAS चाचा, मैं पुनः उस लाइन को दोहरा रहा हूं, शहरबन्नी के किसी दुकान में, किसी तालाब में मछली मारते नजर आते, किसी परचूनी दुकान में वो सामान तौलते नजर आते। क्या PARAS चाचा, आप कहते हैं कि वो हमारे भगवान हैं और आपने दो मिनट का मुनासिब समय नहीं निकाला उस भगवान को जब सम्मान दी जा रही थी केंद्र सरकार की ओर से, जबकि आप दिल्ली में थे।
जबकि आप दिल्ली में थे, जबकि आप दिल्ली में थे।
इतना आपको उनसे आ, मतलब कि द्वेष हो गया था, तो कहीं ना कहीं मन में राम बगल में छुरी, ये पूरी दुनिया, पूरा देश, पूरा बिहार की जनता इस पूरी तस्वीर को देखने का कार्य किया है। आप पशुपति कुमार PARAS चाचा, आपको जवाब देना ही होगा कि आपको केंद्र सरकार ने बुलाया नहीं, कि आप अपने मन से गए नहीं।
बिल्कुल, केंद्र सरकार ने बुलाया नहीं या फिर मन से गए नहीं, क्योंकि देखिए अब तो आपकी पार्टी ने, लोजपा रामविलास ने बाकायदा Patna के इनकम टैक्स चौराहे पे आपने एक बैनर भी लगाया है और बैनर लगाकर सीधा प्रहार आपने कविता के जरिए एक प्रहार किया है सीधा केंद्रीय मंत्री पशुपति PARAS।
बिल्कुल इसका जवाब दें कि आखिर उन्होंने दो मिनट का मुनासिब क्यों नहीं समझा। तो कहीं ना कहीं माननीय मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार जी के इशारे पे क्या कर रहे थे ये, ये जवाब दें PARAS जी। चूंकि माननीय मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार जी के इशारे पे ही इन तमाम लोगों ने षड्यंत्र के तहत पूरे परिवार, पूरे पार्टी को इन्होंने तोड़ने का काम किया। और PARAS जी कहते हैं कि मैं उत्तराधिकारी हूं, डुप्लीकेट उत्तराधिकारी।
इससे साफ जाहिर होता है कि आप डुप्लीकेट उत्तराधिकारी हैं और मेरे भगवान श्री रामविलास पासवान जी का नाम लेकर आप अपनी राजनीतिक रोटियां सेक रहे हैं। इसको बंद कीजिए, बिहार की आवाम देख रही है।
बिल्कुल, तो कृष्ण कुमार कल्लू हमारे साथ हैं और उन्होंने इस बारे में जानकारी दी है। तो पटना के इनकम टैक्स के चौराहे पर एक पोस्टर लोजपा रामविलास ने लगाया है और उस पर कविता के माध्यम से सीधा प्रहार केंद्रीय मंत्री पशुपति पारस पर। और सवाल ये पूछा जा रहा है लोजपा रामविलास की तरफ से कि जब पद्म भूषण सम्मान दिया गया उनके भगवान को, जैसा कि केंद्रीय मंत्री कहते हैं, तो उस वक्त वो वहां पर मौजूद क्यों नहीं थे, इसका जवाब दें।